नमस्कार, मैं हूँ राखी जैन और सत्ता संग्राम में आपका स्वागत करती हूँ राजनीतिक विश्लेषक अनिल लोढ़ा जी के साथ। congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी गुरुवार को राजस्थान के दौरे पर रहे। इस दौरान उन्होंने जालोर, अजमेर और कोटा में जनसभा को संबोधित किया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री ने देश की जनता पर दो कुल्हाड़ी मारी, जीएसटी यानी गब्बर सिंह टैक्स और नोटबंदी। इनके माध्यम से आपका पैसा जेब से निकलवाया। हमारी सरकार आई तो न्याय योजना के माध्यम से आपके खाते में सीधे बहत्तर हजार रुपए आएँगे। गांधी ने कहा कि नरेंद्र मोदी झूठा वादा करते हैं, लेकिन मैं आपसे सच्चा वादा कर रहा हूं। अनिल जी, आज जो तीनों जगह जनसभाएं हुई राहुल गांधी की, हमने उनकी जनसभाएं भी देखी, एक अच्छा खासा लोगों का हुजूम उसमें दिखाई दिया। लोगों ने बड़ा दिल खोल के राहुल गांधी का स्वागत किया।
सबसे अच्छी सभा तो अजमेर के बांदनवाड़ा में थी। वहाँ अजमेर की कॉन्स्टिट्यूंसी थी लोकसभा क्षेत्र की। इसके अलावा Bhilwara के लोग भी काफ़ी आए थे, क्योंकि वो Bhilwara के भी नज़दीक है बांदनवाड़ा।
जी।
तो वो सभा सबसे बड़ी थी इन तीनों में। जालोर में और कोटा में भी सभा हुई और दोनों जगह से जो रिपोर्ट्स मिली है उस हिसाब से ठीक ठीक संख्या में लोग थे, लेकिन लोग जोश से लबरेज थे congress के लोग, इसमें कोई दो राय नहीं। अब वो अपनी पार्टी के प्रति उत्साहित हैं, होने लगे हैं, ये बड़ी बात है।
जी।
bjp के लोग तो उत्साहित रहते हैं ट्वेंटी फोर आवर्स, तीन सौ पैंसठ दिन, पाँचों साल।
जी।
congress में ये चुनावी महोत्सव के समय होता है, तो वो होता है कि नहीं होता ये देखने वाली बात थी।
जी।
राहुल गांधी के <clears throat> आज के भाषण में मैंने अजमेर वाला देखा है, बांदनवाड़ा का।
जी।
दो बात मुझे खास नहीं लगी, तो उन्होंने खुद ने नहीं कहा चौकीदार चोर है, उन्होंने बोला चौकीदार तीन बार चौकीदार लोगों से कहलवाया चोर है।
जी। जी।
एक तो उन्होंने अपनी स्टाइल में ये परिवर्तन किया, खुद ने चोर नहीं कहा। दूसरा, राहुल गांधी ने लोगों से सवाल किया कि आप में से कितने लोगों की जेब में पंद्रह लाख रुपए आए पिछले पांच साल में, किसी के आए क्या? हाथ खड़ा करो, तो कोई हाथ खड़ा नहीं हुआ। तो वो इंटरेक्टिव हुए हैं भाषण में यहाँ पर, और उन्होंने लोगों से सवाल करके, जैसे मोदी पूछ पूछ के लोगों से जवाब निकलवाते हैं, ऐसी थोड़ी सी स्टाइल उनकी आज मैंने देखी।
जी।
और उन्होंने खुलासा किया कि जिनकी बारह हज़ार रुपये से कम आमदनी है उनकी जेब में, उनके बैंक के खाते में, लेकिन उनकी परिवार की महिला के खाते में आएंगे छः हज़ार रुपये प्रति परिवार या प्रति व्यक्ति, जो भी बहत्तर हज़ार रुपये साल के आएंगे और साल पाँच साल में तीन लाख साठ हज़ार रुपये आएंगे। ये उन्होंने पूरी गणित करके बताई। भाषण में उन्होंने बेरोजगारी का मुद्दा उठाने की कोशिश की। भाषण में उन्होंने नोटबंदी का मुद्दा और जीएसटी का मुद्दा भी उठाया कि दो कुल्हाड़ियाँ मारी गई है देश की जनता के पाँव में, और काफ़ी चीज़ें उन्होंने एलेबोरेट करने की कोशिश की। उनसे पहले Ashok Gaholt और सचिन पायलट के भाषण हुए थे, तो Ashok Gaholt ने भी अपने भाषण में कहा था कि क्या हम देशभक्त नहीं हैं, ये सवाल उन्होंने किया था। और बाकी बातें जैसी वो दूसरी जगह कहते रहे कहते रहे, लेकिन इन तीनों सभाओं से चूंकि उनतीस अप्रैल को राजस्थान के लिहाज से पहला चरण है, देश के लिहाज से चौथा चरण है, तो ये तीनों सभाएं उन जगह पे थी जहां उनतीस अप्रैल को चुनाव है, मतदान है, तो वहाँ तीनों जगह वातावरण थोड़ा गर्म हुआ है और congress के लोगों में उत्साह आया है, जोश आया है। और वो मुझे लगता है कि मुकाबले को, को थोड़ा मुकाबले को नज़दीकी बनाने की कोशिश करेंगे congress के लोग, ऐसा मुझे लगता है तीनों जगह पर। और राहुल गांधी के जाने का क्या इम्पैक्ट पड़ेगा वो कल परसों में जो दो तीन दिनों में आने वाले दिनों में वहाँ की पॉलिटिकल गतिविधियाँ होंगी उससे पता लगेगा। लेकिन ये ज़रूर है कि राहुल गांधी की सभा में उस तरह का मतलब हल्कापन नहीं था, बल्कि बहुत ही एक सदी हुई बातें उन्होंने कही आज, इसमें कोई दो राय नहीं।